gfs लेकर आ रहा है malir का सबसे बड़ा luxuria 2 मेगा प्रोजेक्ट, पाकिस्तान का सबसे बड़ा चेन सुपर स्टोर जो कि यहां पर इसी प्रोजेक्ट में आ रहा है। इतनी बड़ी आबादी के दरमियान में आपको दुकान मिलने वाली है सिर्फ 11 लाख रुपए से, और वो भी आसान सी एक साथ में।
हम 50% पेमेंट पे इसमें आपको कब्जा दे रहे हैं, तैयार दुकानें दे रहे हैं आपको, चाबी आपको देंगे, आप बिस्मिल्लाह करें, अपना कारोबार शुरू करें आप, और बाकी पेमेंट कारोबार करते हुए आप हमें दे दें।
भाई gfs लेकर आ रहा है malir का सबसे बड़ा luxuria 2 मेगा प्रोजेक्ट, जिसकी कीमत स्टार्ट होगी सिर्फ 11 लाख रुपए की दुकान से, और इतनी बड़ी आबादी के दरमियान में जहां पर आप सिर्फ सोच सकते हैं, क्योंकि इतनी बड़ी आबादी में आपको करोड़ों रुपए की दुकानें मिलती है, मगर gfs नाकाबिले यकीन को भी काबिले यकीन बनाता है और अपने कस्टमर्स के लिए बेहतरीन प्रोजेक्ट लेकर आया है। जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ इसकी एक्सेस मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे आसान एड्रेस है malir सऊदाबाद, आपने देखा होगा, वहां से सिर्फ 5 से 7 मिनट की ड्राइव पे आप malir memon goth के मेन बाजार में जब पहुंचेंगे तो आपको malir luxuria 2 के नाम से जो है वो एक shopingmall देखने को मिलेगा, जिसकी संगे बुनियाद रख दिया गया है। 2 फ्लोर बना चुके हैं और 1.5 साल में इस प्रोजेक्ट में जिन लोगों ने अपनी बुकिंग करवाई है उनको डिलीवर कर दिया जाएगा, और जितनी इन्वेंट्री बाकी है उन लोगों के लिए भी बड़ी खुशखबरी है। malirexpressway Memon Goth से सिर्फ 2 मिनट की ड्राइव पे, जो कि मेमन गोठ इंटरचेंज है, वहां से 2 मिनट की ड्राइव पे आप इस प्रोजेक्ट में पहुंच जाएंगे। तो आइए चलते हैं इस पूरे प्रोजेक्ट की खासियत जानते हैं, मगर एक बात जो कि बड़ी अच्छी है, यहाँ का पाकिस्तान का सबसे बड़ा मॉल भी इसी मॉल के अंदर बनने जा रहा है, जो कि chaseup का मॉल है। तो चलिए हमारे साथ तारिक इंटरप्राइजेज जो कि gfs के अथराइज डीलर हैं, इनसे बात करते हैं तारिक भाई से। तारिक भाई, मेन सऊदाबाद की लोकेशन के ऊपर आपका दफ्तर है, आप बैठे हुए हैं। ये जो प्रोजेक्ट है जो कि luxuria 2 है, देखिए luxuria 1 की पहले मैं बात करूंगा। इसी रोड पे जब आप आगे जाएंगे तो gfs का luxuria 1 है, जिसकी दुकानें डिलीवर कर दी है और माशाअल्लाह से वो प्रोजेक्ट जबरदस्त प्रोजेक्ट था। जिन लोगों ने अपनी बुकिंग करवाई थी, आज वो लोग कितने में करवाई थी और अब उनकी दुकानें कितने की हो चुकी है, और डिलीवर होने के बाद वो प्रोजेक्ट में जो लोगों ने सरमाया लगाया था वो खुश है या नहीं है, ये सारी बातें तारिक भाई से जानेंगे। तारिक भाई बताइएगा, सबसे पहले बात करूंगा luxuria 1 की, उसके बाद फिर इस प्रोजेक्ट के बारे में बताइएगा।
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मौसम में मेरे अल्लाह रब्बिल करीम का करोड़ों करम है, मेरे हज़ूर जान आलम की शफ़क़त का मामला है।
luxuria वन की अगर हम बात कर लेते हैं, luxuria वन माशाल्लाह हमने वहाँ पे शॉप जो इंस्टॉलमेंट पे दी थी आज से चार पाँच साल पहले, वो हमने कोई ग्यारह लाख बारह लाख रुपए की शॉप दी थी।
हम्म।
और आपके चैनल के तवस्सुत से जिन लोगों को मैंने शॉप दी थी, मैं आज उनसे पचास पचास लाख रुपए की शॉप परचेज़ करने के लिए तैयार हूँ।
अच्छा, माशाअल्लाह।
ठीक है। दूसरी बात आपके इल्म में लाना चाहता हूँ कि उस पट्टी पे माशाल्लाह बेशुमार बिल्डर्स वहाँ पे दुकानें बना रहे हैं, वो इस वक्त करोड़ों में पहुँची हुई हैं।
अच्छा, सही।
जी हाँ माशाल्लाह ये जश्न आज़ादी ऑफ़र दी जा रही है और ये जश्न आज़ादी ऑफ़र से माशाल्लाह आपके जो देखने सुनने वाले होंगे, हमारे क्लाइंट, हमारे पाकिस्तानी, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी तमाम ही क्लाइंट जो है इससे भरपूर जो है फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। और ये फ़ख्रिया पेशकश जो है जश्न आज़ादी के हवाले से है और इसके अंदर जो है वो चौदह अगस्त तक बुकिंग करवाने वालों पे किसी भी प्रोजेक्ट में वो हमसे बुकिंग करवा रहे हैं, तारिक इंटरप्राइजेज से बुकिंग करवा रहे हैं, तो पहली इंस्टॉलमेंट जो होगी वो तारिक इंटरप्राइजेज पे करेगा। तो ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ऑफ़र दी जा रही है और माशाल्लाह ये ऑफ़र जो है वो महदूद मुद्दत के लिए होगी। तमाम ही लोगों को से दरख्वास्त है कि वो चौदह अगस्त तक जो है अपनी बुकिंग कंप्लीट करवा लें। malir luxuria 2 जो है माशाल्लाह ये कारोबारी हब है, मेमन गोठ बाज़ार है, ये मेन मेमन गोठ बाज़ार है और ये माशाल्लाह आगे इसमें बड़ी तेज़ी से तरक्कियाती काम इसके अंदर हो रहे हैं।
हम्म।
मेरे जाम खड़े हुए इससे दो मिनट की मुसाफत पे malir expressway का इंटरचेंज बन रहा है।
मेमन गोठ के
जी हाँ, मैं पहले इस आपसे इससे पहले भी आपको मैं जाके दिखा चुका हूँ। और जो लोग माशाल्लाह यहाँ दुकानें बुक करवाएंगे ना, वो बड़े फ़ायदे में रहेंगे, क्योंकि आपको तो पता है कि जाम सादिक ब्रिज से जो इस वक्त ये स्टार्ट हो रहा है और रास्ते में फिर बहुत स्मार्ट जो है सोसाइटी आ जाती
तारिक भाई, जाम सादिक तो बहुत दूर की बात है, ये जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ ना, ये मैं देख रहा हूँ लाखों करोड़ों रुपए जो जो है लोगों अपना बिजनेस कर रहे हैं, लाखों करोड़ों रुपए का लोग यहाँ पर बिजनेस कर रहे हैं। अगर आप अतराफ में उठा के देखें, इतनी बड़ी आबादी और इतने बड़े बाजार के अंदर जहाँ पे इतनी सारी दुकानों की खपत है, लोग ये दुकानें चाहते हैं, तो वहीं उसी जगह के ऊपर gfs ने अपना मेगा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और उस मेगा प्रोजेक्ट में उन लोगों को आगे रखने का मौका दिया है जो लोग अपनी कारोबार करना चाहते हैं और कारोबार भी ऐसी जगह पे करना चाहते हैं जहां पर आबादी के बिल्कुल दरमियान में।
है। ये
तो तारिक भाई मुझे बताइएगा और आगे मजीद क्या है।
भाई सबसे आगे जो अहम तरीन बात यही है कि gfs और malir टाउन जो है ना हमेशा अवाम के मुतालिक सोचता है। और आपको पता होगा पूरे karachi में बड़े पैमाने पे ऑपरेशन हो रहा है, दुकानें तोड़ी जा रही हैं, मसमार की जा रही हैं, हमारे सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लाखों घर हमारे बेरोज़गार होने जा रहे हैं।
जी जी
तो हमें इस चीज़ की जो है फ़िक्र है, हमारी कंपनी को इस चीज़ की फ़िक्र है कि जो हमारे लोग बेरोज़गार हो रहे हैं उनके लिए फौरी तौर पर दुकानों का अहतमाम किया जाए।
जी
luxuria 2 जो है हम जो अभी ये लेकर आए हैं प्रोजेक्ट, ये दुकानें तैयार है।
तैयार,
ये देखिए दुकानें बिल्कुल तैयार दुकानें हैं। ये जो लोग बेरोज़गार हो गए हैं, होने जा रहे हैं, उनकी दुकानें तोड़ी जा रही है, हम उनको welcome कर रहे हैं, खुशामदीद कह रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई gfs में आए आप, luxuria 2 में आए, अपनी शॉप बुक करवाएँ आप।
एक मिनट होल्ड करते भाई, मैं इस वक्त मेमन गोठ में मौजूद हूँ और मेमन गोठ की बारिश और खूबसूरती कमाल है। तो छत पर चल के मजीद बात करते हैं, मजीद डिटेल लेते हैं कि दुकानें कितने कितने रुपए की है। चलिए हमारे साथ। शहर के अंदर और इतनी बड़ी आबादी के दरमियान में आपको दुकान मिलने वाली है सिर्फ ग्यारह लाख रुपए से, और वो भी आसान सी एक साथ में। तारिक भाई इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। तारिक भाई मुझे ये बताइएगा, माशाअल्लाह से मैं देख रहा हूँ अतराफ में सारी आबादी और आबादी ही मुझे देखने को नजर आ रही है। अब मुझे मेन मुद्दे की बात बता दो, शेड्यूल्ड क्या है, कितने में आप दुकानें दे रहे हो, बुकिंग क्या है और इंस्टॉलमेंट कितने की है? चूंकि पहले तो पाँच साल की इंस्टॉलमेंट होगी, अब तो चूंकि आप डेढ़ साल में डिलीवर करने जा रहे हैं, तो उन लोगों के लिए जो न्यू है उनके लिए क्या लेकर आ रहे हैं आप?
जी मौसम भाई माशाल्लाह हर बार की तरह इस बार भी हम सबूत के साथ मौजूद हैं। हमारे पास शेड्यूल है, हम शेड्यूल दिखाते हैं आपको। लाओ साकिब भाई शेड्यूल लेकर आओ भाई।
साकिब भाई शेड्यूल दिखाओ, साकिब भाई को भी वीडियो में ले लो यार, उनको बहुत शौक है यार वीडियो में आने का। साकिब भाई भाई भी वीडियो में
आज माशाल्लाह साकिब भाई भाई हमारा चमकता सितारा भी है।
हाँ।
अच्छा दूसरी बात यह है कि देखें, और सबसे पहले जो खुशी की बात यह है कि माशाल्लाह जो आपने ये टावर जो बनता हुआ देखा, ये यानी गवाह वीडियो सबूत भी होती है, गवाह भी होती है।
हम्म हम्म
और हम अपने कस्टमर्स कहते हैं कि आएँ, पहले आप आएँ, विजिट करें, विजिट करके अपनी दुकान फिजिकली तौर पे देखें और दुकान बुक करवाएं।
हाँ। ये ये अच्छी बात है, ये अच्छी बात
ठीक है, एक बात ये होगी। दूसरी बात ये कि हम आपके चैनल के तवस्सुत से ग्यारह लाख रुपए से दुकान की बुकिंग इस वक्त कर रहे हैं। डाउन पेमेंट हम सिर्फ तीन लाख रुपए ले रहे हैं और हम डेढ़ साल में
है। एक मिनट एक मिनट, इसी प्रोजेक्ट की बात कर रहे हो ना?
यस
पता चला इस प्रोजेक्ट को दिखा के कुछ और प्रोजेक्ट आते तो यही प्रोजेक्ट है ना, मुझे यकीन नहीं आ रहा है।
यही malir luxuria 2 की मैं बात कर रहा हूँ, जिस बिल्डिंग में हम खड़े हुए हैं।
सही है जी, ओके हो गया।
ठीक है, हम डेढ़ साल में इसका पोजीशन देने जा रहे हैं। डेढ़ साल में जब आप डेढ़ साल पूरा हो जाएगा, आपकी फिफ्टी परसेंट पेमेंट होना ज़रूरी है।
फिफ्टी परसेंट पेमेंट।
सही है, हम फिफ्टी परसेंट पेमेंट पे इसमें आपको कब्जा दे रहे हैं, तैयार दुकानें दे रहे हैं आपको, चाबी आपको देंगे, आप बिस्मिल्लाह करें, अपना कारोबार शुरू करें आप, और बाकी पेमेंट कारोबार करते हुए आप हमें दे दें।
एक मिनट, ग्यारह लाख रुपए की दुकान आपने बताई, फिफ्टी परसेंट की पेमेंट आपने दे दी,
जी नहीं, अभी तो तीन लाख देना है सिर्फ।
तीन लाख रुपए देने, उसके बाद फिर वो जो फिफ्टी परसेंट आपने बताई वो क्या है?
हाँ, तो इंस्टॉलमेंट चलती रहेंगी। वो डेढ़ साल में जब हम आपको पोजीशन दे रहे होंगे उस वक्त फिफ्टी परसेंट होना ज़रूरी है।
सही है, डेढ़ साल अमाउंट होना ज़रूरी, डेढ़ साल में फिफ्टी परसेंट का अमाउंट होना ज़रूरी है।
यस,
फिफ्टी परसेंट का अमाउंट जब हो जाएगा तो उसके बाद आप कब्जा भी दे दोगे और फिर दुकान में काम करते हुए किस्तें भी देते रहें।
ज़बरदस्त, हाँ कब्जा दे देंगे। जी जी हाँ जी हाँ, पक्की बात है।
पक्की बात है, बड़ी कमाल है यार, ये तो बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है यार तारिक भाई, माशाअल्लाह से यार।
हाँ
इतनी बड़ी आबादी में जहाँ पर वो होटल वाले बैठे हुए हैं, रोटियों वाले, कोई क्रोकरी वाला बैठा है, कोई इलेक्ट्रॉनिक वाला बैठा हुआ है, तो इतने बड़े बाजार में जो कि मेमन गोठ का क्रीम समझा जाता है और malir के, कायदाबाद के, लांडी के जितने रिहायशी हैं वो इस बाजार में आके खरीदारी करते हैं।
मौसम
और ऐसी प्रोजेक्ट में जिसमें पाकिस्तान का सबसे बड़ा चेस सुपर स्टोर जो कि यहाँ पर इसी प्रोजेक्ट में आ रहा है, तो इस प्रोजेक्ट की खासियत और वैल्यू का वैसे ही आप अंदाजा लगा सकते हैं।
बेशक मौसम भाई, मैं आपकी जगह की तवस्सुत से लोगों को बताना चाहता हूँ, क्योंकि malir एक्सप्रेस से इंटरचेंज जो है हमारे इस प्रोजेक्ट से दो दो मिनट में ज़्यादा कह रहा हूँ, हाँ एक से दो मिनट कहूँगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
हम्म। हम्म।
तो पूरे जो karachi का जो ट्रैफिक है आपको पता है malir एक्सप्रेस से गुजरेगा, यहाँ से गुजरता हुआ जाएगा। ये आइंदा वक्तों के अंदर बड़े बोल से तोबा, जैसे मैंने आपको बताया luxuria वन में जो दुकानें हमने ग्यारह लाख बारह लाख के दिए हैं, मैं उनको ऑफर कर रहा हूँ पचास लाख की मेन रोड की दुकान हमें ला के दें, हम लेने के लिए तैयार हैं।
हम्म। अच्छा,
इसी तरह मैं आपको यहाँ का भी बता रहा हूँ कि माशाल्लाह यहाँ जो आज हम कीमत दे रहे हैं ज़्यादा दूर नहीं, सिर्फ यहाँ पे जो उसका इंटरचेंज रवा हो जाएगा, मैं आपसे इसकी वैल्यू पूछूंगा।
अब अंदाजा कर लो, जब malir expressway चूंकि फेज़ वन स्टार्ट होने जा रहा है, फेज़ वन स्टार्ट हो गया, ये फेज़ टू नहीं, क्योंकि फेज़ टू होगा आप तकरीबन काठौर तक जाएगा, ये फेज़ वन में ही सारी चीज़ें आती हैं। तो जैसे ही ये आप यहाँ पर जैसे ही पहुँचेंगे malir में, जो कि मुर्गी खाना है, मुर्गी खाने से भी इंतहाई नज़दीकी प्रोजेक्ट है, तो आप malir expressway जब मेमन गोठ का इंटरचेंज फ़आल हो जाएगा तो उसके बाद फिर जो लोग यहाँ से saudabad जाना चाहते हैं, जो malir जाना चाहते हैं, उनके लिए तो बड़ी आसानी हो जाएगी, क्योंकि ट्रैफिक गुजरेगा ही यहीं से।
बेशक बेशक।
तो जब ट्रैफिक की रवा दवा और आम आमदोरफ्त जब ज़्यादा होगी तो और ज़्यादा इस प्रोजेक्ट की वैल्यू होगी। वैसे भी अगर malir expressway नहीं भी एक मिसाल चलता तो वैसे ही इसकी आमदोरफ्त से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस प्रोजेक्ट की वैल्यू क्या है। तारिक भाई, एंड में अपना दफ्तर, कोई कॉन्टैक्ट नंबर अगर कोई राब्ता करना चाहता है तो किस तरीके से राब्ता करेगा, और अगर आप साइट पे विजिट करवाना चाहते हैं तो वो भी आप ही विजिट कराएंगे।
बेशक जी माशाल्लाह, malir Saudabad Chowrangi पे जाना पहचाना नाम तारिक इंटरप्राइजेस, हम GFS office भी इसको कहते हैं। दूसरी बात यह कि मेरा मोबाइल नंबर zero triple three three four five three five four eight, ठीक है, इस नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। इस नंबर पे आप व्हाट्सअप भी मौजूद है। और बाज़ बात जो है ना बिजी होते हैं, हम कॉल नहीं उठा पाते, माइंड ना करें, नाराज़ ना हो, सिर्फ एक वॉइस कर दिया करें, हम आपको फ़ौरन रिप्लाई करेंगे इंशाल्लाह।
सही है जी। ऑफिस का एड्रेस भी आपको बता दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर भी बता दिया है तारिक एंटरप्राइजेस की जानिब से। और मज़े की बात यह है, अगर आप इनसे कनेक्ट रहना चाहते हैं तो इनके पेजेस भी आपके हैं मेरे ख्याल है।
जी जी, तारिक इंटरप्राइजेस का पेज माशाल्लाह यूट्यूब चैनल पे मौजूद है और ये luxuria 2 की वीडियो भी इंशाल्लाह अभी हम एक दो दिन में इस पर डाल देंगे और बाकी वीडियो भी तमाम उस पर आती रहती हैं। जैसे कि हमने पिछले दिनों में वीडियो बनाई थी malir town residency phase seven के हवाले से बनाई थी। फेज़ सेवन की माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बुकिंग हुई है। अभी भी जिन लोगों को प्लॉट चाहिए थोड़ी बहुत इन्वेंट्री मौजूद है, मुझसे राब्ता कर सकते हैं। malir कैंट बाज़ार की हमने, न्यू कैंट बाज़ार की हमने आपसे पिछले दिनों वीडियो, उसकी भी माशाल्लाह बहुत अच्छे तादाद में बुकिंग हुई है, बहुत रिस्पॉन्स आया माशाल्लाह, बड़ी हमने बुकिंग की है।
रिस्पॉन्स आया लोगों,
ठीक है।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह भाई, कमाल हो गया जी। तारिक भाई से हमारी मुलाकात हो गई। अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो साइट पे भी विजिट कर सकते हैं, तारिक भाई से राब्ता कर सकते हैं, तारिक भाई के दफ्तर आ सकते हैं, तारिक भाई के दफ्तर से यहाँ पर भी पहुँच सकते हैं और यहाँ पहुँचने के बाद बुकिंग भी करा सकते हैं। वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। और मैं कर रहा हूँ भाई बारिश को एंजॉय, क्योंकि malir में बारिश को एंजॉय करने का एक अलग ही मज़ा है।